कितना सुपष्ट होता आगे बढ़ते जाने का मतलब यदि दशों दिशाएं हमारे सामने होती हमारे चारों और नहीं कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते होते बाकी सब रुका होता मैंने अक्सर इस उल जलूल दुनिया को दस सिरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहद मुश्किल बना लिया है शुरू शुरू में सब यही चाहते हैं कि सब शुरू से शुरू हो लेकिन अंत तक पहुँचते पहुचते हिम्मत हार जाते हैं हमें कोई दिल चस्पी नहीं रहती कि वह सब कैसे समाप्त होगा जो इतनी धूम धाम से शुरू हुआ था हमारे चाहने पर दुर्गमवनों और उंचे परवतों को जीतते हुए जब तुम अंतिम उंचाई को भी जीत लोगे जब तुमें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचा अब तुम में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला त झाल